गुत्रपर्देश के आगरा में अभी कुछ दिन पहले वा थाना छेत्र में CAC अस्पताल में तैना डॉक्टरों का ओडियो वारल होने का मामला ठंडा भी नहीं हुआ था कि अब एत्मादपूर थाना छेत्र का CAC अस्पताल एक बार फिर से चर्चाओं में आ गया है इत्मादपूर के CAC स्पताल का मामला CAC स्पताल से बड़ा है दरसल CAC स्पताल एत्मादपूर में दवाईयों का कालिक धंडे का खेल चल रहा है जिसमें ये मामला उजागर हो गया है और हमारे पास दवाईयों के पुखता वीडियो भी मौजूद हैं जिसके अधार पर आने वाली सरकार सरकारी दवाईयों की सुविधा बिमार और गर्वती महिलाओ तक नहीं पहुँच पा रही है CAC स्पताल में दवाईयों का बड़ा खेल चल रहा है कमीशन खूरी के चक्कर में डॉक्टर बाहर से मेडिशन मंगाते हैं और सरकार की दवाईयों को यूहीं कड़े और कुडे में फेक कर नश्ट कर देते हैं नजर आपके सामने है CAC स्पताल के तनात एक करमचारी के मुँग पर कपड़ा बंधे हुए था और यहां सरकारी दवाईयों को आग के हवाले किया जा रहा था मामला साब था कि सरकार की दवाईयों को नश्ट करके सबू यू देने लगे दरसल आप आपको बता देते हैं कि जो टी वीडियो हमारे हाथ लगी है उसमें दवाईों की एक्सपारी डेट ऑक्टूबर 2018 लिखी है यानि साफ है कि ये दवाईयां अभी तक एक्सपार नहीं हुई है तो फिर इन दवाईयों को आख के हवाले करके क्यों किया जा रहा है किसा अधिकारी मौजूद नहीं थे और करमचारी बोलने को राजी नहीं थे तो फिर जवाब देहीं भी तैह होनी चाहिए थी कि आखिर सरकार की यूजना को पलीता लगा कर और सरकारी रधवाईयों को नस्ट करने वाले कौन कौन से अधिकारी और कौन कौन से करमचारी सामिल है इस वीडियो के अधार पर हम एक कह सकते हैं कि एत्मादपूर का सीएसे अधिकारी ब्रस्चार का डब बना हुआ है और सरकार की सुविधाय जनता तक नहीं पहुच रही है और गर्वती महिलाओं के साथ पेमार लोगों का हक सीएसे स्पताल में तैनात करमचारी मार रहे हैं अब देखना होगा कि इस वीडियो के अधार पर यहां तैनात अधिकारियों और करमचारियों पर क्या कारवाई होती है उतर परदे सेफ अनान खान की रिपोर्ट